Welcome back guys, स्वागत है आपका एक बार फिर से एमएससी मैथमेटिक्स क्लासेस में। दोस्तों आज अपन MSc maths privous year के लिए पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने studies in algebra का जो unit 1st है उसको स्टार्ट कर दिया है। यह हमारी थर्ड क्लास होने वाली है, सॉरी फोर्थ क्लास होने वाली है। पहली क्लास में हमने कुछ नॉर्मल डेफिनेशंस के बारे में जाना था, दूसरी और तीसरी क्लास में हमने आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने उसकी टू प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी। पहली प्रॉपर्टी में हमने पढ़ा था डायमंड होमोमॉर्फिज्म थ्योरम, और उससे पहले वाली जो हमारी प्रॉपर्टी है उससे उसमें हमने पढ़ा था होमोमॉर्फिज्म थ्योरम की जो और डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग जो प्रॉपर्टी होती है उसके बारे में पढ़ा था। ठीक है, आज अपन butterfly theorems के बारे में पढ़ेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये थ्योरम है और इस साल आपको ये देखने को हंड्रेड वन परसेंट मिल सकती है। अगर अपन इसके privous year के बारे में बात करें तो privous year में ये जो क्वेश्चन हैं ना, इनको किस तरीके से पूछा गया है उसके बारे में मैं बताता हूँ आपको। तो ये आपसे दो हज़ार ग्यारह, उसके बारे में फोर्टीन में, फिर सिक्सटीन में पूछी गई है। ठीक है, कब कब पूछी गई है मैं आपको बता देता हूँ। इलेवन में पूछी गई है, फिर फोर्टीन में पूछी गई है और फिर सिक्सटीन में आपसे पूछी जा चुकी है। आज अपन इसके बारे में और इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं उन, उनको जानेंगे और इसको प्रूव करेंगे। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और MSc maths privous year वाले वो स्पेशल बच्चे जो नॉन कॉलेज स्टूडेंट हैं, जो प्राइवेट तरीके से एमएससी मैथमेटिक्स कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं हमारे थ्योरम को। कहा गया है butterfly theorem क्वेश्चन आपसे दो तरीके से पूछा सकता है। पहला ये कि प्रूव that butterfly theorems, तो उसमें आपको क्या होना क्या होना जरूरी है कि आपके पास स्टेटमेंट का होना जरूरी है। तो आपको स्टेटमेंट जो है उसको वो भी आपको लर्न करना होगा कि भाई butterfly theorem का जो स्टेटमेंट है वो ये होता है। यहाँ पे मैंने स्टेटमेंट जो है आपको बता दिया है। दूसरा तरीका ये है क्वेश्चन पूछने का कि आपको क्या किया जाएगा, ये जो स्टेटमेंट है ये आपको गिवन होगा और आपको सारी चीज़ें जो है वो प्रूव करके बतानी होंगी। तो देखिए यहाँ पर गिवन है कि let H and K is sub group of a group G, यानी कि ग्रुप जी के अंदर एच और के जो हैं वो क्या हैं, सब ग्रुप्स हैं। उसी प्रकार हमें एक चीज़ और दे रखी है कि एच डैश के डैश ये क्या है, ये नॉर्मल सब ग्रुप्स हैं, किसके अंदर, एच एंड के के। अगर ऐसा होता है तो हमें क्या प्रूव करके बताना है, हमें बताना है कंडीशन नंबर फर्स्ट में गिवन है कि H intersection K dash into K dash sub groups होंगे किसके, H intersection K H dash के। ठीक है, सिमिलरली हम क्या बोल सकते हैं कि H dash intersection K into K dash sub group होगा एच इंटरसेक्शन के के डैश का। ठीक है, और इन दोनों को मिलाकर के फिर हमारी प्रॉपर्टी थर्ड जो है वो बनती है। तो इस तो butterfly theorem को प्रूव करने के लिए हमें क्या करना है कि हमें सबसे पहले एच और के को क्या बताना पड़ेगा, ग्रुप जी के अंदर सब ग्रुप्स बताना पड़ेगा। उसके अलावा हमें एच डैश और के डैश को नॉर्मल सब ग्रुप्स बताना पड़ेगा एच एंड के के अंदर। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तो फिर हमें क्या बताना पड़ेगा, एच इंटरसेक्शन के को सब ग्रुप बताना पड़ेगा। उसके बाद हमें एच डैश के डैश को सब ग्रुप बताना पड़ेगा। और ये सारी प्रॉपर्टीज अगर फॉलो हो जाती हैं तो हम क्या करेंगे, इन सभी का एक सब ग्रुप जो वो बता सकते हैं।
यानी कि butterfly theorem जो है वो मोस्टली सब ग्रुप्स किसी, किसी भी फंक्शन का सब ग्रुप्स बताने के लिए वेल डिफाइन होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें गिवन है, क्या गिवन है कि let, let H and K be, यहाँ पे जी का मतलब सब ग्रुप समझ लेना आप, ऑफ जी, ठीक है, एंड एच डैश और K dash be normal subgroup of H and K, ठीक है, ये हमें गिवन है। अगर ऐसा होगा तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं कि अगर एच एंड के जो है वो सब ग्रुप है जी का, तो इस कंडीशन में हम ये भी बोल सकते हैं कि एच डैश जो है वो सब ग्रुप होगा एच का, और के डैश जो है, यहाँ से के डैश जो है वो भी सब ग्रुप होगा के का, ठीक है। ये जो साइन चिन्ह आपको दिख रहा है ये वाला, ये क्या है, सब ग्रुप्स का साइन चिन्ह है, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या गिवन है, हमें यहाँ पे गिवन है कि एच जो है वो क्या है, is subgroup of subgroup of G. Similarly हम बोल सकते हैं कि के जो है वो भी क्या होगा, सब ग्रुप होगा जी का, ठीक है। अगर ये दोनों सब ग्रुप्स हैं तो इनका इंटरसेक्शन जो है वो भी क्या होगा, एक सब ग्रुप्स को फॉलो करेगा। बिल्कुल सही बात है, समझ रहे हैं आप इन चीज़ों को। अगर आप एक खेत में जाते हैं और आपके साथ एक और दोस्त है वो भी खेत में जाता है, तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो इंटरसेक्शन है वो भी दोनों क्या होंगे, उसी खेत में होंगे। लोकल लैंग्वेज में अगर अपनी चीज़ को बताएं तो। अब हम क्या करेंगे, हम जो है एच इंटरसेक्शन के जो है वो कॉपीराइट होगा किस चीज़ का, कॉपी होगा किसका, एच का, और कॉपी होगा जी का, ठीक है। ये कॉपी का साइन चिन्ह है, इसको सी से डिनोट करेंगे अपन, इन दोनों को ध्यान रखना। अगर ऐसा होगा, ऐसा कब होगा, अगर ऐसा होता है तो हम क्या कर सकते हैं कि एच इंटरसेक्शन के जो है वो ऑल्सो सब ग्रुप होगा एच का, ठीक है। देखो एच इंटरसेक्शन के ये सब ग्रुप हो गया जी का, अगर ये जी का सब ग्रुप है तो हमें इसको क्या बताना पड़ेगा कि एच का भी सब ग्रुप होगा। बता सकते हैं। हमें गिवन क्या है, हमें गिवन है एक कंडीशन कि एच डैश जो है वो भी सब ग्रुप होना चाहिए एच का, ये भी हमें कंडीशन गिवन है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो चलो इसको भी बताते हैं कि क्या ये वाकई में सब ग्रुप्स होगा। तो इसके लिए हमने क्या किया, H intersection K union H dash subgroup of H intersection K, right है। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि एच जो है वो क्या है, एक सब ग्रुप है जी का, ठीक है। तो यहाँ से के जो है वो सब ग्रुप होगा जी का, इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि एच इंटरसेक्शन के जो है वो भी क्या है, सब ग्रुप है एच का, ठीक है। इस वाली कंडीशन को फॉलो करता है, इस वजह से हम इसको इस कंडीशन में बता सकते हैं। ये यहाँ पे फोर नहीं है, इसको ध्यान रखना है, सब ग्रुप्स का साइन चिन्ह है। तो यहाँ से हम ये बोल सकते हैं कि H intersection K, H dash intersection K जो है वो भी क्या होगा, एक सब ग्रुप होगा एच इंटरसेक्शन के का, ठीक है। ये हमारी कंडीशन फर्स्ट हो गई, यानी कि हाँ यहाँ से हमारी एक कंडीशन फर्स्ट जो है वो फॉलो हो जाती है। अगेन हम क्या करेंगे, अगेन हमें क्या करना होगा, H U H intersection K into G, यानी कि इस कंडीशन को फॉलो करना होगा। अगर ये कंडीशन फॉलो होती है तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि एच इंटरसेक्शन के जो है वो क्या होगा, ऑल्सो सब ग्रुप्स होगा, क्या होगा, ऑल्सो सब ग्रुप ऑफ के होगा। इतना बता सकते हैं, इतना याद रहेगा। हमने क्या किया, सबसे पहले एच को सब ग्रुप बताया जे का, फिर के को बताया, फिर इनकी इंटरसेक्शन को बताया, और जैसे हमने इनके इंटरसेक्शन को बताया तो हमने और क्या बताया, इसके साथ हमने एच डैश इंटरसेक्शन के को इनका सब ग्रुप बताया, फिर हमने के डैश को इसका वो बताया, सब ग्रुप्स बताया, और उसके बाद में अब हम क्या करेंगे, अब हम ये करेंगे कि हमें जो कंडीशंस गिवन है, जैसे हमने जैसे ही एच इंटरसेक्शन के को सब ग्रुप बताया है, सिमिलरली हम उसी प्रकार से हमें एक कंडीशन और गिवन है हमारे सवाल में। क्या गिवन है, हमें गिवन है के डैश सब ग्रुप के। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, हम यहाँ से कह सकते हैं कि H intersection K into K dash sub group होगा एच इंटरसेक्शन के का। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि एच जो है, एच और के जो है वो क्या है, सब ग्रुप हैं जी के, इसलिए ऐसा हुआ, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि एच इंटरसेक्शन के डैश जो है वो भी क्या होगा, एक सब ग्रुप होगा एच इंटरसेक्शन के का। ये कंडीशन नंबर टू हमारे पास आ गई। तो कंडीशन फर्स्ट जो है हमारी, कंडीशन फर्स्ट और कंडीशन सेकंड जो है उनको अगर दोनों को मिला करके देखा जाए तो हमारे पास एक कंडीशन बनती है H uni H intersection K dash H dash intersection K equal to L, हम इसको एल कह सकते हैं, ठीक है। मतलब हमने कोई कॉन्स्टेंट वैल्यू को मान लिया। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से ये होगा कि एल जो है वो भी क्या होना चाहिए, sub group of H into H intersection K का होना ज़रूरी है। इसके लिए हम क्या करेंगे कि एच इंटरसेक्शन के जो है अपॉन एल, ये क्या हो जाएगा, वेल डिफाइन हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, वेल डिफाइन हो जाएगा। अगर ये वेल डिफाइन होता है तो ये किसी मैप के अंदर भी होना ज़रूरी है कि वो जो मैप हमें मिलेगा उस मैप के अंदर, यानी कि जो फंक्शन हमें मिलेगा उस फंक्शन के अंदर भी इसका वेल डिफाइन होना ज़रूरी है। तो एक बार देखते हैं इसको कि क्या ये वेल डिफाइन होता है। तो हमने इसके लिए क्या माना कि नाउ ए मैप, हमने क्या माना, एक मैप माना phi H intersection K H dash जो है वो H intersection K upon L में होगा, ठीक है। ये हमने डायमंड आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम जब सोल्व किया था उसके अकॉर्डिंग हमने इसको सोल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ से हमें एक कंडीशन मिलेगी क्या, phi X Y equal to L X, ठीक है। यहाँ पर जो x है वो बिलोंग करेगा h intersection के के अंदर और y जो है वो बिलोंग करेगा h dash के अंदर, ठीक है। तो इसको वेल डिफाइन करते हैं। चलो क्या माना, माना let X Y and X one Y one belong to H intersection K H dash, ठीक है। यहाँ पे ये सारी कंडीशन आप बता सकते हो कि x और एक्स वन जो हैं वो बिलोंग करेंगे h intersection के के अंदर और y and Y one जो हैं वो बिलोंग करेंगे h dash के अंदर। तो यहाँ से xy बराबर होगा एक्स वाई वन के। यहाँ पे हमने both side X one inverse X से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास X one inverse X one Y one आया। यहाँ से हम इसको क्या लिख सकते हैं, X one inverse X Y बराबर वाई वन लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक्स वन इनवर्स एक्स बराबर ई होता है, ई की वैल्यू वन ले लेंगे, एग्जीक्यूट वैल्यू अपन इसे बोल सकते हैं। तो यहाँ से हम एक चीज़ और देखेंगे, वो ये कि हमने पहले इसको एक्स वन इनवर्स से मल्टीप्लाई किया, अब हम इसको वाई वन इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड, ठीक है। तो ये वाई वन और ये वाई वन इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दिया। अब जैसे ही हम इसको वाई वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम इसको यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि ये जो एक्स वन इनवर्स एक्स है इसको क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे, और जैसे ही हम इसको ये लिखते हैं तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वाई वन इनवर्स वाई बराबर फिर से ई होगा, एक कंजु-, एक एग्जीक्यूट वैल्यू जो है वो हम बता सकते हैं, ठीक है। बट हमें गिवन क्या है, हमें गिवन है हमें, या फिर यहाँ से हमें एक चीज़ दिख रही है, हमें यहाँ से एक चीज़ क्या दिख रही है वो ये है कि एक्स वन इनवर्स जो है ये कोसेट होता है। एक्स इनवर्स क्या होता है, कोसेट होता है किसका, एक्स का, ठीक है। एक्स जो बिलोंग करेगा एच इंटरसेक्शन के के अंदर, क्यों करेगा वो भी बताएंगे आपको। उसी प्रकार हम यहाँ से ये बोल सकते हैं कि जो वाई वन है और वाई वन इनवर्स जो है वो बिलोंग करेगा एच डैश के अंदर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब हमने इसको वेल डिफाइन किया था तो ये वाली कंडीशन मानी थी, इस वजह से ऐसा हुआ, ठीक है। तो यहाँ से ये कहा जा सकता है कि ये जो एक्स वन इनवर्स एक्स जो है ये बिलोंग करेगा एच डैश में, ठीक है। सिमिलरली अगर हम बात करें तो अगर इन दोनों को कंपेयर किया जाए तो इन दोनों के कंपेयर कंपेरिजन से हमें एक चीज़ मिलती है, वो मिलती है X one inverse X belong to H inverse K intersection H dash मिलेगी। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड जो हमारी बनी है वहाँ से हम ये कह सकते हैं कि एक्स इनवर्स एक्स जो है वो बिलोंग करेगा एच डैश इनवर्स के में, जो के अंदर होगा, बिल्कुल होगा। तो यहाँ से हम एक चीज़ और बोल सकते हैं, वो ये कि अगर एक्स इनवर्स एक्स बिलोंग करता है एल के अंदर तब क्या होगा, तब ये होगा कि एच इंटरसेक्शन के डैश जो है और एच डैश इंटरसेक्शन के जो है वो इस फंक्शन के बरोबर होगा, ठीक है। और अगर ऐसा हो गया, वेल डिफाइन, अगर ऐसा हो गया तो फिर एक चीज़ और यहाँ से आपको देखने को मिलेगी, वो ये कि हमने एक कंडीशन मानी थी फाई एक्स वाई बराबर एल एक्स, तो ये जो एल एक्स है ये बराबर होगी एल एक्स वन के, ठीक है। और एल एक्स की वैल्यू क्या थी, फाई एक्स वाई थी, और फाई एक्स की जगह अपन क्या रख सकते हैं, एच इंटरसेक्शन के डैश लिख सकते हैं, यानी कि हमने इसकी सिंपल सी जो वैल्यू है वो लिखी है।
हमें जो गिवन वैल्यू है हमने उसी का यहाँ पे जिक्र किया है। दोनों साइड से अगर अपन इस चीज़ को देखें तो हमने नॉर्मली यहाँ पर इनकी वैल्यूज जो है उनको पुटअप किया है, है ना। इसको क्या लिख सकते हैं, मैंने आपको बताया था फाइव एक्स वाई लिख सकते हैं, और इसको मैं लिख सकता हूँ phi x one y one. ये जैसे हमने सबसे पहले मैप को माना था उस कंडीशन में, तो यहाँ से जो फाई है यानी जो मैप है हमारा फाई, वो क्या होता है, वेल डिफाइन होता है, ठीक है। अब अगर ये वेल डिफाइन हो गया है तो हम इसे क्या बताएंगे, होमोमोर्फिज्म बताएंगे, यानी कि इसको समाकरता की कंडीशन जो उसको भी फॉलो करना पड़ेगा। तो होमो होमोमोर्फिज्म बताने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, होमोमोर्फिज्म की थ्योरम डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हमने माना let x y and x one y one belong to H intersection K dash, H intersection K H dash, जहाँ पर x और एक्स वन जो हैं वो बिलोंग करते हैं एच इंटरसेक्शन के में, वाई और वाई वन जो हैं वो बिलोंग करते हैं एच डैश के अंदर, ठीक है। इतना ध्यान रहेगा, इतना हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो दिया है हमने वही लिखा है। नाउ होमोमोर्फिज्म की थ्योरम के अकॉर्डिंग हम इसको क्या, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अगर ये प्रॉपर्टी होमोमोर्फिज्म को यानी समाकर्ता को वैलिड करती है तो उस कंडीशन में हम इसको, हमारे पास जो प्रॉपर्टी होती है वो होती है x y x one y one equal to phi x x one x inverse y x one y one. यहाँ पे अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी, किसकी, होमोमोर्फिज्म की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ से हमने एक फंक्शन और माना, क्या माना कि let x one inverse y x one equal to y two, ठीक है। यानी कि जहाँ पर हमें x inverse y x one दिखेगा वहाँ पर अपन वाई टू फंक्शन रख देंगे, ठीक है। और ये वाई टू जो है ये बिलोंग करता है एच डैश के अंदर, तो यहाँ से हम क्या कहेंगे x y x one y one equal to phi x x one y two और वाई वन। देखिए x inverse x y one जो है यानी x inverse x inverse x, यहाँ पे ये एक्स वन होगा, सॉरी है ना, क्योंकि एक्स एक्स तीन बार नहीं आएगा, एक्स और एक्स की एक वैल्यू बताने के लिए हमें एक्स इनवर्स वाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमने एक्स इनवर्स वाई और एक्स वन जो है उसको हमने क्या लिख दिया, वाई टू लिख दिया। यानी कि हमारे पास जो ये प्रॉपर्टी आती है निकल करके, हम ये इतनी सारी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो हमने इसको क्या कह दिया, वाई टू कह दिया। अगर हम इसको वाई टू कह सकते हैं तो यहाँ से हमने एक फंक्शन और माना था कि ये जो पूरा फंक्शन है ये एल एक्स एक्स वन के बराबर होगा, और अगर ये एल एक्स एक्स वन के बराबर होगा तो हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एक ही बात है, ओके। तो अगर ये एक्स की इस प्रॉपर्टी को प्रूव करता है तो एल एक्स हमने क्या माना था, फाई एक्स वाई बराबर हमने एल माना था। पीछे अगर आप जाके देखेंगे तो मैंने आपको बताया है, और यहाँ से हम इसको ये कह सकते हैं, राइट है। अब ये क्या हो गई, होमोमोर्फिज्म की जो तो डेफिनेशन है उसके अकॉर्डिंग ये हमारा जो सेट है, हमारा जो मैप है वो क्या करता है, होमोमोर्फिज्म को यानी समाकारिता को प्रूव करता है। और समाकारिता प्रूव करने के लिए हमारे पास तीन कंडीशंस और होती हैं, या तो वो ऑन टू होना चाहिए, या वो वन वन होना चाहिए, या फिर वो मैनी वन होना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग अगर हम इसको ऑन टू करके देखें तो अगर ये ऑन टू होता है तो यानी कि ये होमोमोर्फिज्म यानी समाकारिता को प्रूव करेगा, अदरवाइज नहीं होगा। इसके लिए हम क्या कहेंगे, for each L X belong to H intersection K upon L, जहाँ पर ये जो सारा फंक्शन है ये एग्जिस्ट करेगा X belong to H intersection K में, ठीक है। और अगर ऐसा होता है तो जो फाई है हमारा, जो हमारा मैप फाई है वो X Y equal to L X होगा। और अगर ऐसा होता है तो हम क्या कहेंगे कि फाई जो है वो क्या होगा, ऑन टू होगा, ठीक है, उस मैप के अंदर। यानी कि हमने होमोनोफॉर्ज होमोमोर्फिज्म को बताया। होमोमोर्फिज्म को बताने के लिए हमें एक कंडीशंस बतानी पड़ेगी, या तो वो ऑन टू होना चाहिए, या फिर वो वन वन होना चाहिए, या फिर वो मनी वन होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर इसको ऑन टू बता दिया, ठीक है। आप मनी वन भी बता सकते हो, वन वन भी बता सकते हो। जैसे ही आपने इसको बताओगे तो आप यहाँ से क्या कंडीशन जो वो फॉलो हो जाएगी कि ये जो होमोमोर्फिज्म के लिए हमें जो मैप गिवन है वो क्या होगा, सम समाकारिता की कंडीशंस को फॉलो करेगा, ठीक है प्यारे बच्चों। अब हम क्या बताएंगे इसके लिए, कर्नल्स को बताएंगे। कर्नल दृष्टि बोलते हैं हिंदी में कर्नल को। एक फंक्शन और है जिसको आप और इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो कर्नल की जो डेफिनेशन है वो क्या होती है, कोई भी फंक्शन जो है अगर वो कर्नल की डेफिनेशन को प्रूव करेगा तो उसके लिए कंडीशन ये होती है कि जो एक्स वाई जो है इसका, ठीक है, एच डैश में होगा। दूसरी ये बन सकती है कि जो फाई है वो X Y equal to L भी हो सकता है। तो इन सभी कंडीशंस को अगर एक तरीके से देखा जाए, इसको थोड़ा सा सोल्व करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से ये कह सकता हूँ कि H intersection K H dash और एक्स जो है वो बिलोंग करेगा एल के अंदर, उस कंडीशन में हम इसको सिंपली ये बता सकते हैं कि H intersection K H dash जो है, जिसमें एक्स जो है वो बिलोंग करेगा एच इंटरसेक्शन के डैश में और एच डैश इंटरसेक्शन के के अंदर बिलोंग करेगा। ठीक है, आप इसको इस तरीके से बता सकते हैं। अगर ये एक्स वाई के लिए बिलोंग करेगा तो ये एक्स वन वाई वन के लिए भी बिलोंग करेगा, यानी कि हम अब इसको एक्स वन वाई वन के लिए भी बिलोंग करके बताएंगे, यानी कि हमारा जो कर्नल है फाई वो क्या करेगा, एक्स वन वाई वन के लिए भी इस डेफिनेशंस को प्रूव करेगा। ठीक है, एच इंटरसेक्शन के एच डैश या फिर एक्स वन वाई वन बता सकते हैं इसको किस कंडीशन में, एच इंटरसेक्शन के डैश में और एच डैश इंटर, इंटरसेक्शन के के अंदर। ठीक है, इसको थोड़ा सोल्व कर लेते हैं, यानी अरेंज कर लेते हैं। तो जैसे हम इसको अरेंज करेंगे तो हमारे पास एक कंडीशन आती है X one Y one Y belong to H intersection K H dash, और एक्स वन जो है वो बिलोंग करेगा H, H intersection K dash and Y one जो है वो बिलोंग करेगा एच डैश इंटरसेक्शन वाई के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर एक्स वन और वाई वन जो है वो कर्नल की डेफिनेशन को भी क्या करते हैं, प्रूव करते हैं। तो यहाँ से हमें जो फंक्शन जो है वो क्या मिलेगा, फंक्शन जो है वो ये मिलने वाला है हमारे पास X one Y one Y belong to H intersection K dash और एच डैश। तो यहाँ से जो हमारा कर्नल है वो हमें मिलेगा H intersection K dash. Okay, तो यहाँ से अब अपन और क्या करेंगे कि हमारी जो फंडामेंटल होमोमॉर्फिज्म थ्योरम थी या हमारी जो फंडामेंटल आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम थी, वहाँ से हमने कंडीशन को पढ़ा था। क्या पढ़ा था, हेंस बाय फंडामेंटल आइसोमॉर्फिज्म, या आप इसको होमोमॉर्फिज्म बता सकते हैं। वहाँ से हमें कंडीशन गिवन थी के डैश होगा H intersection K upon L के, ठीक है। सिमिलरली हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, सिमिलरली हम यहाँ पर ये भी बोल सकते हैं कि H intersection K into H dash upon H dash intersection K, H dash के लिए चल रहे हैं तो ये के डैश होगा, यहाँ पे एच होगा, यहाँ पे ये के डैश होगा, ठीक है। चलो इसको दोबारा लिखते हैं, H dash upon H intersection K dash H dash भी क्या होगा, H intersection K upon L, equation number two, ठीक है। तो equation number first and second से हम क्या कह सकते हैं, equation number first and second से हम ये कह सकते हैं कि ये देखिए यहाँ पे दोनों कंडीशन बराबर आती हैं, तो हम यहाँ पे ये बोले, बोलेंगे इसको कि एच इंटरसेक्शन के जो है वो क्या होगा, H intersection K dash H dash जो है वो बरोबर होगा, बरोबर और समरूप होगा किसके, H intersection K upon H dash intersection K, H dash upon K dash के बरोबर होगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारी जो थर्ड प्रॉपर्टी है वो प्रूव हो जाती है, यानी कि हमने सभी चीज़ों को जो है वो सब ग्रुप्स के अकॉर्डिंग इनको वेल डिफाइन कर दिया है, ठीक है। तो उम्मीद है कि मैंने आपको ये जो चीज़ें अभी बताई हैं ये आपको समझ आई होगी, लेकिन फिर भी होता क्या है कि कभी-कभी चीज़ें जो हैं वो डायरेक्ट करने की वजह से आप लोगों को समझ नहीं आती हैं, तो आप क्या करेंगे, कमेंट करेंगे और पूछेंगे कि ये चीज़ जो है कैसी हुई है, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।